श्री कृष्ण कन्हैया लाल की जय, श्री निजानंद स्वामी की जय, श्री प्राणनाथ प्यारे की जय। आज का प्रसंग भी बेहद वाणी का प्रसंग है। ये प्रकाश सिंधी का इकतीसवां प्रकरण और उसकी छियासी चौपाई से आज आरंभ करते हैं। हाँ, अभी पहले पचासीवीं कल की चौपाई को दोहराते हैं। बल किया बलिए घना द्वार द्वार पछटान, पर साथे संघाती हद का इत सो जाना, इत सो जाना। तो ये छियासीवीं चौपाई से आगे बढ़ते हैं। रासलीला सुख खंड इत तो ना कहलाना। तो सुखदेव जी जब रास का वर्णन करने लगे तो उन्होंने थोड़ा सा ही कहा, उससे ज़्यादा वो कह नहीं पाए। जो ये अखंड लीला थी वह इत तो न कहलाना, तो ये कहलाई नहीं गई है। परीक्षित जी ने प्रश्न किया, उस समय वो पात्र लोग नहीं थे, इसके हिसाब से परीक्षित ने प्रश्न किया। उनके प्रश्न के आधार पर जो ब्रह्म ज्ञान का प्रवाह आ रहा था वो बीच में रुक गया, अटक गया। पाछल तान हुई घनी अद बीच लेवान। तो पाछल तान हुई घनी, तो पीछे से तो ऐसे खींची बहुत गई। इसका तात्पर्य यह है कि और सुखदेव जी बताना चाह रहे थे, फिर राजा परीक्षित के द्वारा प्रश्न पैदा करवा करके भी उसको ऐसे अटका दिया। तो परमात्मा नहीं चाहते होंगे, इसलिए ये बात नहीं हो पाई। आधा बीच लेवाना, बीच में ही उनको रोक देना पड़ा। अब इस रहस्य को समझा रहे हैं। पात्र बिना रस क्यों रहे, पात्र के बिना ये रस कहीं टिकता नहीं है। उस समय कोई पात्र नहीं थे, राजा परीक्षित भी इसके लिए पात्र नहीं थे, इसलिए उनके द्वारा उनके सामने ये बात कही नहीं गई है। तो इसलिए आवत ढलकाना, जो कुछ उनको प्राप्त हो रहा था तो वो वहीं पर लुढ़का दिया, तो फिर वो उन तक पहुंच नहीं पाया। पात्र होते तिन पाया, जो इसके पात्र थे उनको ये रस मिला। तो ब्रह्मात्मा इसके पात्र हैं, इसलिए उनको ये रस मिल गया।
भली भांत पहचाना तो ब्रह्मात्माओं ने इसके रहस्य को भली भांत से समझ लिया। बरस अस्सी लगे ए रस, सारी पेरे सचवाना। अस्सी वर्ष पर्यंत ये रस बहुत अच्छी तरह से सचवाया। मतलब आ, वो ब्रह्मात्माओं के बीच में ही रहा। तो यहाँ पर अस्सी वर्ष को किस प्रकार से गिनना चाहिए इसके संदर्भ में अलग अलग महानुभावों के अलग अलग अभिमत होते हैं। तो उन अभिमतों में से सबसे उत्कृष्ट प्रकार का मत इस प्रकार का है। जैसे ब्रह्मात्मा इस जगत में आई, सदगुरु के प्राकट्य के समय ब्रह्मात्माएं भी आई, तो उसी समय से आ, इसको गिनते हैं। और फिर जूनागढ़ में महामती श्री Prannath ji ने हरजी व्यास को जागृत किया और उस समय उनको फिर तारतम ज्ञान प्रदान किया, तारतम मंत्र प्रदान किया। तो कहते हैं कि तब तक ये रस है, ब्रह्मानंद रस है, ब्रह्मात्माओं के बीच में ही बांटा गया, तो ये हरजी व्यास के माध्यम से वो दूसरों तक ये बात पहुंची, ऐसा कह रहे हैं। तो वर्ष अशी लग ए रस सारी पेरे सचवाना, लिया पिया साथ में, सुंदर साथ के अंदर ही कोई ले रहे हैं, कोई पिला रहे हैं, कोई पी रहे हैं। जिन जैसा जाना, जिनको जितनी समझ आई उन्होंने उस प्रकार के कार्य किए। एक बूंद बाहर न निकस्या, इसका एक बूंद भी, थोड़ी सी बात भी बाहर नहीं निकली। साथ मैंने समाना, तो ब्रह्मात्माओं के बीच में ये रहस्य स्पष्ट हो गया। जिनका था तिन बिलसिया, तो ये तो ब्रह्मात्माओं का के लिए ये ब्रह्म ज्ञान अवतरित हुआ है, उनके संसर्ग से ही दूसरे लोग भी इसको प्राप्त कर सकेंगे। इसलिए तो इसका रहस्य स्पष्टीकरण करना जरूरी है। तो जी, तो ब्रह्मात्माएं, ब्रह्मात्माओं के लिए ये ब्रह्मानंद रस आया तो उन्होंने प्राप्त किया। तो हरजी व्यास तक हर ब्रह्मात्माओं ने प्राप्त किया, उसके बाद में फिर दूसरे लोगों को भी ये ज्ञान मिलने लगा। तो ये कहने का तात्पर्य है। एक बूंद बाहर न निकस्या साथ महीने समान, तब तक ब्रह्मात्माओं के सिवाय किसी को भी तारतम्य ज्ञान नहीं मिला था। जिनका था तिन बिलसिया, तो जिनका था वो इस रस में विलसित हो गए। तो ये ब्रह्मात्माओं का था, तो इसलिए ब्रह्मात्माओं तक ये बात पहुंची है, उससे अतिरिक्त दूसरों में नहीं पहुंची थी। मीनो मीने बटाना, ब्रह्मात्माओं के बीच में ही ये रस बांटा गया। अब हम मीने थे ए रस, अब हमारे द्वारा ये रस इता आए छलकाना, इस दुनिया में आने के बाद में इसको छलकाना पड़ा, हर किसी के लिए बोल देना पड़ा। छोल आई ज्यों सागर, छोल आई ज्यों सागर, जैसे समुद्र में वो ज्वार भाटे वगैरह आते हैं तो समुद्र से आते हैं, लेकिन समुद्र की सीमा लांग करके चले जाते हैं। तो इस तरह से ये ब्रह्मानंद रस है वो भी अक्षरातीत धाम देने की इच्छा से ही हृदय में से उमड़ उमड़ करके आगे दूसरी सृष्टियों में भी पहुंच गया। ईश्वरी सृष्टि, जीव सृष्टि सब प्राप्त करने लगे। जोर किया हम बहुत तेरा, हमने अभी तक अपने अंदर इस समाने के लिए बहुत प्रयत्न किया। रस रहा ना ढपाना, किंतु ये ब्रह्मानंद रस ऐसे ढका नहीं रह सका। अब ए अब जाहिर होसी, ये ब्रह्मानंद रस अब जाहिर होगी, बाहर दुनिया में प्रकट होगी। बाहर प्रकटाना, तो ये जाहिर होगी, इसलिए बाहर प्रकट हो गई है। ए रस आज के दिन लो, आज दिन तक यह रस कित काहो न लखाना, किसी को भी ये प्राप्त नहीं हुआ था। आवसी साथ इन विद, तो ब्रह्मात्माएं इन्हीं रस को प्राप्त करके यहाँ आएंगी। ए रस लपटाना, तो जो जो ब्रह्मात्माएं तो यहाँ पर आई सतगुरु के सानिध्य में, तो उन्होंने तो उसी में लोट पोट होकर के आनंद का अनुभव किया। जान होए सो जानियो, जान का तात्पर्य ज्ञानी व्यक्ति कोई हो जानने वाले, तो इस रहस्य को समझ लेना। ए क्यों कर रहे छाना, तो ये ऐसे छिपा हुआ तो कैसे रह सकता है। क्यों कर ए छिपा रहे सब सुनसी जहान, तो ये रहस्य क्यों छिपा रहना चाहिए, पूरी दुनिया को इसका संदेश मिले। पसरसी दो चौदह भुवन, तो सब जगह सब अलग अलग क्षेत्रों से ये आगे बढ़े। और तो ब्रह्मात्माएं तो इसका लाभ लेंगी, दूसरे लोगों को भी ये पूरा पूरा लाभदायी बनेगा। ये वाणी बेहद प्रकटी, ये बेहद वाणी इसलिए प्रकट हुई है इस रहस्य को समझाने के लिए। इंद्रावती मुख, इंद्रावती के मुख से बहुत विधे हम रस पिए, हम लोगों ने अलग अलग प्रकार से नाना प्रकार से इस रस का पान किया है। बेहद के सुख, बेहद के सुखों का अनुभव किया। या वाणी के कारण कई करे तपसन, तो ऐसे ऐसे देखा जाए तो ब्रह्मात्माओं ने बेहद भूमिका का रस बहुत पिया, बहुत आनंद लिया। तो इसमें और लोगों ने भी इसकी चाहना की, ये बात यहाँ पर समझा रहे हैं। या वाणी के कारण कई करे तपस्या, कईयों ने बहुत तप किया इस ये बेहद भूमि की बात समझने के लिए। यह वाणी के कारण कई पीवे अग्नि, इसके लिए कई लोगों ने अग्नि का भी पान किया। तो इस प्रकार अग्नि का पान करने वाले तो, तो कई लोग मिल जाते हैं, तो वो तो छोटे थोड़े थोड़े प्रैक्टिस में और कोई इस प्रकार का कार्य कर सकता है। तो यहाँ कहते हैं तो कई लोगों ने अग्नि का पान किया। या वाणी के कारण कई दमे देह, कईयों ने देह का दमन किया। या वाणी के कारण कई करे कष्ट सनिया, कई लोगों ने बहुत कष्ट सहन किए हैं। या वाणी के कारण कई गले हेमा, कईयों ने हिमालय में जाकर के बर्फ में शरीर को गला दिया। या वाणी के कारण कई लेवे अनशन नेमा, इस वाणी को सिद्ध करने के लिए कईयों ने अनशन व्रत वगैरह लिया है। यह वाणी के कारण कई भैरव झंपावे, इस वाणी के कारण कई लोगों ने भैरव झांप भी खाई है। जैसे जूनागढ़ में ऐसा स्थान है जहाँ से छलांग लगाते हैं वो गिरनार में, तो छलांग लगाते हैं तो फिर वो आदमी कहीं मिल ही नहीं सकता। तो ऐसे स्थानों से भी लोग जा कर के कई कष्ट सहन करते और तो वहाँ उनका उद्देश्य यही होता है कि जीवन में परमात्मा मिले। तो इसके लिए ये कहते हैं कईयों ने भैरव झाँप लिया। तो यह बाने के कारण तिल तिल देह कटावे, कई ने कईयों ने करवत में तो ये शरीर को काट करके टुकड़े टुकड़े बना दिए।
यह वाणी के कारण कई संधान सारे, इस वाणी के कारण कई कई लोगों ने, कई संधान सारे, कईयों ने क्या बोलेंगे कि शरीर के टुकड़े टुकड़े ऐसा कर डाले। तो यह वाणी के कारण कई संधान सारे, यह वाणी के कारण कई देह जारे, कई लोगों ने अपने संधान मतलब तो अपने इस शरीर को इतना कष्ट दिया कि शरीर के टुकड़े टुकड़े बना डाले, तो ऐसा भी किया है। तो यह वाणी के कारण कई देह जारे, कई लोगों ने अपना शरीर गुमा दिया। तो ये ब्रह्म ज्ञान प्राप्त होने के लिए यह वाणी के कारण करे कई विध ताव, कईयों ने बहुत कष्ट सहन कर किया। या मुख थे सो मुख थे केते कहो, उसको इस मुँह से जिह्वा से कितना वर्णन करें। हुए जो बिना हिसाब, ऐसे लोग तो असंख्य हो गए हैं, कईयों ने कष्ट सहन किया। तो यह वाणी का मतलब इस वाणी के लिए, तो इस वाणी का मतलब ब्रह्मानंद रस के लिए, इस प्रकार का रस जो बेहद भूमि का रस, पूर्ण ब्रह्म परमात्मा की लीला, उसका रस कईयों ने वर्णन करना चाहा, कईयों ने सुनना चाहा, कईयों ने समझना चाहा, किंतु ये इतना सरल नहीं बना है। कि न एक बूंद न पाइया, तो ऐसे प्रयत्न करने वाले लोगों को उनमें से कईयों में से किसी को न एक बूंद भी प्राप्त नहीं हुआ। रसना भी वचन, उनकी रसना के द्वारा ये जिह्वा के द्वारा गवाई नहीं गई, नहीं जा सकी। ब्रह्मांड धनियों देखिया जो कहावे त्रिगुण, तो ब्रह्मांड के धनी, तीनों गुण के मालिक ब्रह्मा विष्णु महेश, उन्होंने भी ये देखा तो वो भी इस ब्रह्मानंद रस को सीधा सीधा रूप से पान न कर पाए। और भी नाम अनेक हैं, और भी अनेक नाम हैं, पर लेऊं कहा के, तो किन किन लोगों का नाम लें, ऐसे तो बहुत लोग हैं। ब्रह्मांड के धनियों ऊपर, ब्रह्मांड के धनियों के ऊपर लिए जाए न ताके उनका नाम उसके ऊपर लिया नहीं जा सकता। तो बहुत लोगों ने इस ब्रह्म ज्ञान को प्राप्त करने के लिए प्रयत्न किया, तो लेकिन सब सफल नहीं हुए। तो अब ब्रह्मांड के आगेवान अग्रणी तो भगवान नारायण तक की बात कर दी, तो उससे आगे तो और क्या हो सकता है।
तो इसके लिए यहाँ पर कह रहे हैं तो सो रस सागर इत हुआ, तो ये रस ब्रह्मानंद रस वो तारतम सागर के माध्यम से यहाँ पर प्रकट हुआ है। और लहरें उछले, उसकी लहरें तो ये उछल रही है। तो तारतम सागर का ज़्यादा से ज़्यादा लोग समझने समझाने के लिए प्रयत्न करेंगे तो ये उछलना कहा। साथ सबे हम बिलसई, हम सब हम सब ब्रह्मात्माएं तो इसका आनंद ले ही रही हैं, दूसरी आत्माएं भी इसका आनंद ले रही है। बाहर भी पूरे चले, बाहर भी इसके प्रवाह बह रहे हैं। पहले बीज उदय हुआ पूरी जहां नवतन। यह ब्रह्मानंद रस सबसे पहले Navtanpuri में प्रकट हुआ। इसका बीज पहले बीज उदय हुआ पूरी जहां नवतन। ये ब्रह्मानंद रस सर्वप्रथम Navtanpuri धाम में ही उदय हुआ है। सब पुरियों में उत्तम, इसलिए Navtanpuri सब पुरियों में उत्तम कहलाती है। हुई जो धन धन, इसलिए ये धन्य धन्य भी कहलाती है। फिर कहूँ विध सकल जासों सब समझाए। अब आगे और बात कहते हैं, जैसे ब्रह्मानंद रस Navtanpuri में प्रकट हुआ तो चारों तरफ फैल गया, तो वो विधि भी मैं आपको बता रहा हूँ, जिससे जासों सब समझाए, जिससे सब कुछ समझ में आ जाएगी। संसार कोई साथ को मैं राख्यो न जाए। सुंदर साथ के मन में कोई संदेह रहे ऐसा कार्य मैंने किया नहीं, सब कुछ स्पष्ट करके बता दिया है। तो यहाँ पर इस तरह से इस ब्रह्मानंद रस की बात कही। तो ये अक्षरातीत धामधनी की परम धाम की लीला इस दुनिया में प्रकट नहीं हो सकती। तो दुनिया में दुनिया की तरह से दिखाना होता है, लेकिन रास लीला के माध्यम से परमधाम की लीला तो दुनिया में दिखा दी, तो दुनिया से विशिष्ट रूप में दिखा दी है। तो तो वो बात उसका रहस्य तारतम ज्ञान अवतरित हुआ उसके द्वारा स्पष्ट हुआ है। इसलिए Navtanpuri में ये रस प्रकट हुआ है और उससे आगे बढ़ा है। तो इसके लिए Navtanpuri की महिमा इस चौपाई के द्वारा समझाई है। और फिर आगे भी ये कैसे बढ़ा है तो उस बात को भी मैं समझा देता हूँ। इस तरह ये कह रहे हैं। अब एक प्रसंग को यहीं रखते हैं।
फिर कहूँ विद सकल जासो सब समझाए। संसार कोई साथ को मैं राख्यो न जाए, मैं राख्यो न जाए। बोलो श्री कृष्ण कन्हैया लाल की जय।